हेलो वाइस मेरा नाम है वीजे और आप देखें मेरा YouTube चैनल इंफो वीजे तो स्टार्ट करेंगे हमारी जो कुछ अप्लिकेशन उसको क्रेट करना इसका नाम है KBC अप्लिकेशन कौन बने का क्रोड परती जैसे कि मैं आपको बता है कि हम इसी algorithm को यूज करेंगे जो कि हमारी ट्रिवर कुस एप तो उसी हम बेस algorithm को यूज करेंगे बस हमें कुछ चेंजिस करने होगी तो UI मेंने design कर दिया है यह UI हम यूज करेंगे तो अगर आपने UI वीडियोस नहीं देखे हैं में इस UI creation का पाट जो कि Adobe XD में है तो definitely आपको वीडियोस देखने सीजिए उसका link आपको description में में जाएगा कि हम यह सारा UI screens यूज करेंगे for the development of this application और मैंने सभी assets को export कर रखा है अब मैं आप यहां पर देख सकते हैं तो सारे assets हम यूज करेंगे inside the Android Studio चलिए back कर जाते हैं और सभी को हम copy करते हैं क्या हम इनकी जुरुद पड़ेगी जाते हैं मारे Android Studio में और यहां पर हम जाते हैं हमारे यहां पर आचुके हैं तो आप उपन करते हैं द्रेक्टरी और यह सारे के सारे assets यहां पर आ चुके हैं previous value भी रहेंगे but don't worry अभी हम इन सभी और चेंज करेंगे अभी से वापस आते हमारे Android Studio के अंदर अब आप देखते हैं यहां पर हमारी indexing हो रही है अब indexing हो चेके complete तो सबसे पहले करें मुझे design create करने हैं तो आप यहां पर हम चाहूं तो इनको हमें remove करने है तो इन्हें मैं यहां पर स्लेक्ट करता हूं and design text में जाता हूं text mode of the example review पे click करता हूं and यहां सबसे पहले मुझे design हटाना है जो कि timer का है तो अगर मैंने इसके click किया तो अब देखें यह वाला constraint layout है तो timer तो हमारा को यहां पर नहीं चीए है हमारे को यहां पर भगकिए elements को place करने है तो constraint layout में हमारा timer text view है I think यह पूरा whole constraint layout है यहां पर हमारा image view है जो कि यह मारा timer का content hold करके रखता है यहां से हटा देता हूं यहां पर TXT, Timer और यह TextView का यहां तक है तो इसे मेरा से Delete कर देता हूँ तो जैसे मैंने Delete किया तो आप देखो तो यहां पर हमारा TextView भी Delete हो गया तो एक बार वापस लेकर आपते हैं तो TXT, Timer और इसका जो Constraint है वो एक्षिलिम हमारे इस Top के साथ Connected है तो जो यह Constraint ऐसे में Remove करना है तो वापस आजे Design Tab में यहां पर इसको Select करते हैं और इसका Constraint है वो हम हटा देते हैं अब हमारा यहां पर UI थोड़ा खराब हो गया तो वापस लाते हैं और यहां पर TextView को Select करते हैं यह हमारा Text Question तो उन्हें नीचे करना पड़ेगा हमें कि हमारे को थोड़ी थी यहां पर Changes करनी पड़ेगी तो थोड़ा Tricky होने वाला है That is the reason कि मैं वीडियो को यहां पर Cut नहीं कर रहा तो एक काम करते हैं वर्टिकल लेवर का यूज करते हैं submitting linear layout पूरा connected है तो हम नीचे करें तो हो और लिटा आणड हो यह हो नहीं हो रही है तो एक काम करते हैं वापर से undo करते हैं आते हैं यहां पर और undo करके वापर से यहां पर लाते हैं इसका हम Constraint यहां से Change करते हैं ने यहां पर okey constraint यहों अब हम इसको delete करते हैं इसको भी किया हमने constraint change किया then I deleted that तो अब यहां पे इसको हम चाहे तो सभी को उपर कर सकते हैं तो जाते हैं design tab में तो designing थोड़ी tricky है तो अब यह properly adjust हो चुका है क्या हम यहां पे life-lens डालेंगे तो यह automatically है सारी changes हो जेंगे अब यहां पे भी constraint set है इसे भी हम delete कर देते हैं अब हमने सारे जो main elements को delete कर दिया अभी हम इन्हें ही delete नहीं करते हैं क्योंकि पूरे अपर अपर layout बढ़ बढ़ा आजेगा that is the reason कि अभी सब को delete नहीं कर रहा अब आते है text tab पे तो सब कुछ सही है लेकिन अब हम जैसे ही quiz activity screen पे जाएंगे तो यहां पे हमारे को कुछ error face करना पड़ेगा और जो पहला error वो यह है तो सबसे वहले में time text को delete करता हूं कि यह हमारा time text है इसको मेरे को यहां से हटाना है delete और कोमा भी यहां पे error i का नीचे सबसे पहले इसे हटाना है क्योंकि हमें timer की जरुवत नहीं है तो timer को भी हमें careful हटाना है without making any problem with the code तो यहां पे हमारा countdown timer है तो countdown timer को भी हटाना है तो countdown timer को भी हटा देता हूं and time value को भी हटा देता हूं अब इसके बाद बहुत सारी errors आ जोती है तो हमें solve करनी सारी error तो यह countdown timer का code है तो यहां से हटा देते हैं ध्यान रखना update question and answer option को नहीं हटाना यहां पे cancel कर रहे हैं इसे भी हटा देते हैं and यहां से जो cancel कर रहे हैं हर button के अंदर हटाना है timer को और यहां जो resume और यह सारे method थे इनको भी यहां से हटा देते है count on timer को कि यहां पे cancel कर रहे थे count on timer and यहां से भी अब यहां पे हमारा on backpress से भी हटा देते हैं यहां वापास आते हैं और यह method सा भी इनका क्यों को यह में जरूरूत नहीं क्योंकि count on timer हम इस application में using नहीं कर रहे हैं तो finally आप देख सकते हैं अब हमारी application से सारे error जा चुक है हमने एक UI यहां से हटा दिया है अब इस video में मैं इनको भी यहां पे हटाना पड़ेगा पर सबसे जाले हम यहां पे changes करते हैं तो यहां पे जो image है इसके में जरूवत नहीं है क्योंकि हमारे को यहां पे image display करानी है जो coin है उसको भी हमें हटाना है तो coin मैंने हटा दिया अब यहां पे हमारे SRC से हमें यहां पे change करना है SRC यहां पे हम भी जूश करेंगे home यहां पे job लिखते है home button bg हमारे पास आ गया यहां से 32 तो काफी कम है तो हमें यहां पे manually value set करनी पड़ेगी यहां पे मैं डाल देता हूं like 164 164 जादा है यहां पे almost like 80 कर देता हूं 80 is looking great इस पे भी 80 कर देते है finally यहां पे चीज सही लिए तो बिलकु align होचीगा properly अभी बाल में यहां लाइफ लेंगे तो हमें थोड़ा सा over align करना होगा अब आते हैं इस पे अब अगर आप देखे तो यहां पे select नहीं रहा काफी जादा छोटा है zoom करते है और यहां पे इसको select करते है तो इसे भी मैं delete करना है तो इसे delete कर देता हूं जाने आप देख सकते हैं जाने पहले पोसिबल नहीं था अंडियो शुड़े के पुराने वर्सल में जाने यहां से THT ROM को भी delete कर देता हूं अब आते हैं वापस यहां पे इसको select करते हूं यहां से हमारे को इसका जो SAC Compact है वो चेंज करना है आप यहांसे भी change कर सकते हैं तो यहांसे करते हैं instant of typing सबसे पहले मैं चाहँ हम यहां पे 50-50 display करना चाहता हूं सबसे करते हैं 50-50 तो यह रहां 50-50 तो यहांने क्लिक करते हैं ok आप देख सकते हैं यह आ थुका हमारा 50-50 अब इसके बाद हमाने को ओरोorgan को भी प्लेस करने साभी इसको सेलेक्ट करते हैं तो यह कि डिफरेंट tuvo के अंदर है तो आते ह्या थे है तो यहाला जो linear layout को मैं हटाना यहां से, तो कि इसके अब जुरूवत नहीं है, तो कि जो align करने के लिएक हमें end में भीजा गया था, तो यह सारे चीज़े प्रिवियस ने हमने add के थी प्रिवियस application में है, अब इस application थोड़े से changes कर रहे हैं, design tab में आते हैं, यहां पे इसको select क देते हैं like 5050, तो 5050 लिख देते हैं direct, 5050 underscore 5050, तो यह image views है, तो img लिख देते हैं आगे, ताकि हमारा को बाल में जब इनकी id फेच करें हैं तो problem ना रहे, यह जो होने माला है, यह skippable है, तो उसको यहां पे select करते हैं, id इस की specify कर देते हैं, तो यह हो जगा हमारा img, skippable, skippable नमारी lifeline है, then को दोनों को copy करते हैं, और एक और बार यहां पर लाके paste कर देते हैं, तो यह हमारे को दो और specify करनी है, skippable, तो यह हमारा हो जग, img telephone lifeline, तो यहां पे हम डिख परेंगे telephone, and this one is going to light audience, audience underscore, audience pole, या audience what, जो यह आप लिख सकते हो, यहां पर audience what, लिख लेते हैं, तो यह आगए, अब इनकी हमें drawable change करने है, जाते हैं design type में, ताकि यहां से हमें type न करना पड़े, तो यहां पर 50-50 आ रहा है, इसको select करते हैं, यह telephone है, तो यह telephone life name यहां से select करते है, so this is the telephone, hit okay, now यहां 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 इसको select करते हैं, और यहां wait property यह निइख किया है, यहां पर हम आते linear layout पर, यहां पर enter करते है, हम यहां पर लिखते है, wait sum, and यहां पर हम ओलते है 4, go guy, and यहां पर layout wait traffic कर देते है, So layout, and यही weight property, तो 1, then इसके बास सभीको हम copy करते है, and यहां पर लाकर भी paste कर देते है, इसको भी select करके paste और इसको भी select करके paste यहां पर थोड़ी सी padding है start up पे तो यह start up padding हमें अटानी है सो में अटा देता हूं start padding अब आप देख सकते है properly align हो चुक है कुछ इस तरीक ही के हमारा layout हो चुग है ready जासे आप देख सकते हैं तो यहां से हमारा layout यही हम बनाने की कोशिश कर रहे है आते हैं Android Studio में और यहां पर देखे हैं तो almost looking great तो ठीक है guys अब यहां से padding है क्योंकि 10 है तो यहां तो यहां से wrap content select हो रहा है यह linear layout है सभी का wrap content तो automatically इसने content set कर लिया है padding में हमें specify कर रहा है quiz activity open करते हैं तो यहां पर काफी ज़्यादा error आ रहे है तो error वह इसने आ रहे है क्योंकि हमें जो ids fetch की है वह जा चुकी है तो यह तो यह तोससरे लिंग के ids को अटा देते हैं इसके बाद जो हमारा coin है तो coin के में जरूरत नहीं है total question तो हमें चाहिए मेंने अब बहुत सारे error आ राज है तो देखते हैं इसको भी अटाते हैं यहां से इसको भी and else block में से हमें wrong वाला अटाना है तो wrong plus plus जो variable है इसको भी हमें हटाना है रफस आते हैं तो हो जाते है control plus क्लिक करके और इन तीनों variables को भी में साथ साथ हटाना है जो इनके में जरूवत नहीं है अंदरसरी memory हम allocated नहीं रखना चाहते हैं इनको भी हटा देते हैं तो correct और जो भी उमरी functionality उन्हें में हटा रहा हूं इस video में में यही काम कर रहा हूं सारे में जितने भी concept है उनको set कर रहा हूं यहां पर इसको भी हटा देते हैं यहां से इनको भी हटा देते हैं इसको भी अब इन भी click कर रहे हैं तो जल्दी जा सकते हो अपको scroll करकर दोडने के जरूवत नहीं है जो आपको ID help दे रहा है click करो और delete करो इन ले लास्ट वन जो कि है बीचे हम data put कर रहे हैं तो इनको भी हम यहां से हटा देते हैं okay so now finally we did it so guys हो चुका है हमारा है हापर सारा का सारा concept ready अब चलिए एक बार ऐसे run करके देखते application को to see that whether everything is working fine or not क्योंकि हमने काफी जादा changes करी है हमारे quiz activity कि हैं अंदर बहुत सारी चीजों को remove किया है now finally guys यह हमारी application launch हो चीए है तो यह है play screen इस पर click करते है and then this you can see the layout क्योंकि लाइपनेंस हमने add करी है और जो changes करी है तो quiz तो भी normal चलेगी क्योंकि quiz logic तो हमने छेड़ा ही नहीं है यह जासे correct होगा तो आगे चला जेगा next quiz पे और incorrect पे हमें रोकना है जासे कि अभी मैं incorrect के हम पे select करता हूं तो वहारे को incorrect वाले पे रोकना है means हमारे को incorrect वाले पे game about dialogue display करना है instant of after this animation और यह जब correct शो करेगा उसके बाद हमारे को game about dialogue display करना है तो वह काम करेंगे हम अपने आने वाले कुछ वीडियो में अभी फिलाल हमने अपनी application की base चीज को set किया है हमने quiz activity का layout set कर दिया अब हम money winning screen को बनाएंगे सबसे पहले लिए पास पर कुछ logic add करेंगे money winning activity के अंदर और then quiz activity के अंदर भी